जय हिंद। तो कैसे हैं आप लोग? बढ़िया। स्वागत है आप सबका एग्जाम COACH के आपके अपने परिवार, आपके अपने यूट्यूब यूट्यूब चैनल पर। Algebra की आज सेकंड क्लास है बीजगणित की, सामान्य बीजगणित की, और मैंने आपसे प्रॉमिस किया था कि हम लोग सिस्टमेटिक Maths को पूरी तरह से खत्म कर देंगे। पिछली वाली क्लास जो शुरू हुई थी बीजगणित की, उसमें मैंने आपको बेसिक कॉन्सेप्ट सिखाया था, बीजगणित है क्या, एक Maths की जो नई शाखा है, ये डेवलपमेंट हुआ जिसका Algebra जो है, ये इसका यूज क्या है और इसके यूज के तरीके से आप कैसे कैसे सवालों को हैंडल करेंगे। फिर हम लोगों ने बीजगणित वाले टॉपिक में ही, मतलब पिछली क्लास में ही, पॉलिनोमियल्स के बारे में अच्छे से सीखा। पॉलिनोमियल जिसको हम HINDI में कहते हैं बहुपद, और बहुपद का एक स्टैंडर्ड फॉर्मेट के बारे में सीखा। जब तक आप स्टैंडर्ड फॉर्मेट के बारे में नहीं पढ़ पाओगे तब तक आप कौन सी आइडेंटिटी, कौन सा नंबर पॉलिनोमियल है, कौन सा नहीं है, नहीं बता पाएंगे। फिर मैंने आपको तीन चीजों के बारे में बताया था, एक्सप्रेशंस, इक्वेशंस एंड आइडेंटिटी, अर्थात व्यंजक, समीकरण और सर्वसमिकाएं। तीनों में जो डिफरेंस था वो बतलाया था। लास्ट में चार पांच मैंने क्वेश्चंस दिए थे कि इन क्वेश्चंस को बाबू जरूर कर लेना, याद है मैंने आपको कुछ क्वेश्चंस दिए थे। अब उन क्वेश्चन को कैसे हम लोग लगाएंगे आज के सीरीज में, सबसे पहले हम लोग उसके बारे में बात करेंगे, फिर इस Algebra को और आगे बढ़ाएंगे। Ready all of you my बेटी? तो आज की क्लास में थोड़ा सा मेरे को लग रहा है इश्यूज है कुछ, क्योंकि मेरे को कमेंट नहीं दिख रहा। ठीक है भाई, तो ऐसे ही पढ़ते हैं, बाकी आप कमेंट करते रहना, मैं देख लूंगा। अभी हो सकता है टेक्निकल चीज़ें सही हो जाएं। आइए बात करते हैं, सभी लोगों को कमेंट करना बनता है, और जितने लोग लाइव हैं सभी लोग प्लीज क्लास को शेयर कर दीजिएगा। वंस अगेन मेरा नाम है राहुल सोनी और मेरे बच्चे मेरे को प्यार से SONI SIR SONI SIR बुलाते हैं। आज की क्लास शुरू होती है अभी से। लास्ट वाली क्लास में मैंने आपको तीन आइडेंटिटी बड़ी इंपॉर्टेंट बताई थी, उन तीनों को एक बार फिर से देख लें, नहीं देख लें, आइए देख लेते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट, यहां पर हेडिंग लगा लेना, ये समझ लो कि Algebra जहां पर से आप शुरू कर रहे हो वहां पर आप हेडिंग लगा सकते हो छोटे छोटे टाइप करके, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट जो आइडेंटिटी है जिसका यूज आप नंबर सिस्टम में भी करोगे और यहां पर भी। तो फर्स्ट है बाबूजी a square minus b square होता है a plus b common a minus b, इसके बारे में याद रखना है। दूसरा जो आइडेंटिटी है a cube minus b cube, इसकी आइडेंटिटी का मतलब होता है a minus b common, a minus b common होता है a square plus b square plus a into b. और अगर बात करें हम तीसरी आइडेंटिटी की तो होता है a cube plus b cube, a cube plus b cube बराबर होता है a plus b common a square plus b square minus में ए इंटू बी। कोनो दिक्कत नहीं। इन तीन आइडेंटिटी पर कैसे सवाल आप लगाओगे उस चीज पर आते हैं। कोशिश करिएगा बाबू कि कोशिश करिएगा बाबू, रवि किशन जी बोलते हैं ऐसे, है ना? कोशिश करिएगा बाबू कि इसको शेयर कर दिया, ठीक है? आइए आइए मोस्ट इंपॉर्टेंट इन तीन आइडेंटिटी पर कैसे सवाल बनते हैं उस चीज़ पर आते हैं। कमेंट करना सभी लोग, जितने लोग लाइव हैं, और प्लीज़ क्लास को शेयर ज़रूर कर दिया करिए, ठीक है? सबका बनता है शेयर करना, क्लियर? आइए तो पिछली वाली क्लास के अगर हम सवाल को उठाते हैं या पिछली वाली क्लास में जो मैंने क्वेश्चन दिया था उस क्वेश्चन का आंसर आप लोग कर ले जाओगे, मुझे पता है, आपको भी पता है कर ले जाओगे, लेकिन करने का जो तरीका है वो सभी स्टूडेंट को सिखा दूं कैसे है। नंबर सिस्टम में आपने जो पढ़ा है उस चीज को हम थोड़ी देर के लिए इग्नोर करते हैं। क्या करते हैं? इग्नोर करते हैं। चलिए, मेरा सवाल आपसे ये है कि x to power n minus में y to power n ऐसा नंबर है, ठीक है, ये लिखा मैंने इस तरह से, x to power n और y to power n यहां पर मैंने प्लस कर दिया। और अगर मैं पूछूं आपसे कि यदि x plus y से x plus y से पूर्णतया विभाजित है तो n का मान बताइए, जल्दी बताइए। पूर्णतया विभाजित है ऐसा सवाल बने, बड़ा खूबसूरत क्वेश्चन है, आप देखोगे तो आपका मन करेगा कि लो लगा ले, तो चलो लगा लो। X Q x to power n plus y to power n यदि x plus y से कंप्लीटली विभाजित है तो n होगा, n क्या होगा? इसके लिए सवाल में बोला गया कि n एक इवन नंबर होगा या n एक ऑड नंबर होगा, सम होगा या विषम होगा, या सी ऑप्शन हो इवन और ऑड, मैं अंग्रेजी में बोल रहा, Hindi में लिखे दे रहा हूं, ठीक भाई। सम या विषम कोई भी हो सकता है, या लास्ट ऑप्शन हो हमका नहीं पता या हम नहीं बताएंगे, या चाहे जो कर लो हम नहीं कर सकते इसको, हम नहीं बताएंगे, last option none of this. चलो बताओ, सवाल का आंसर भी जैसे सवाल खूबसूरत है वैसे इसको लगाने का तरीका भी खूबसूरत है। ए भैया कमेंट दिखा दो हमको, नहीं दिख रहा है तो परेशान होंगे, है कि नहीं? चलिए जल्दी बतलाए, कोई दिक्कत कोई कष्ट किसी को भी कोई भी परेशानी होगी तो प्लीज बताना, जितने लोग लाइव हैं, ठीक है भाई। चलिए जब तक आप आंसर बतला रहे हो हम ही बता दें, आओ बतलाते। देखो ऐसा है, कैसा है कि जैसे यहां पर आपने आइडेंटिटी सीखी, अब इस आइडेंटिटी का मैं आपको थोड़ा सा यूज सिखाता हूं, यूज यूज सिखाता हूं। मेरे साथ में अगर आप लाइव बने रहते हैं तो आपका मैं बहुत कल्याण कर देता हूं, है कि नहीं? मतलब ये मेरा एटीट्यूड नहीं है, बट मैं ऐसा ही हूं। क्यों भाई? देखो ऐसा है कि जब मैं आपसे पूछूंगा कि मुझे बता दो 21 को क्या तुम तीन गुने सात लिख सकते हो कि नहीं लिख सकते, तो आप कहेंगे बिल्कुल सर लिख सकते हो, सात या इक्कीस होता है, ठीक ना भाई। तो इसका मतलब अब कि 21 के आपने फैक्टराइजेशन किया, लिखा two into two into seven, तो ये जो सॉरी थ्री इंटू सेवन, तो ये जो तीन है और ये जो सात है, ये दोनों ऐसे नंबर थे ना जो 21 को क्या कर रहे थे, काट रहे थे। बात समझ में आ रही? बहुत ही ध्यान से सुनना, जिंदगी भर नहीं भूलोगे, आजीवन याद रहेगा। समझ में आ रहा है? और किसी का थंबनेल मैंने देखा था कि अगर भूल जाना तो चौराहे पर ज़िंदा जला देना। भैया ऐसा मत करना हमारे साथ। मैं कह रहा हूँ आजीवन नहीं भूलोगे, बट अगर भूल जाते हैं तो चौराहे पे ज़िंदा मत जलाना। हम यहाँ लिख देंगे अभी, चौराहे पे ज़िंदा मत जलाना। ठीक है, इधर सुनो मेरी बात सुनो। इक्कीस बराबर तीन तीन गुने सात है तो तीन और सात इसको काट डालेंगे मतलब तीन और सात इसके क्या हुए? फैक्टर। मैं आपसे पूछूँ कि बीस के गुणनखंड बताओ तो आप कहना चार पाँच हो सकता है, दो दस हो सकता है, एक बीस हो सकता है, कई तरीका। चार और पाँच का प्रोडक्ट होता है बीस तो बीस का जो गुणनखंड है वो चार है, वो पाँच है, कोई दिक्कत? लेकिन आप मुझे बताओ, क्या मैं बीस को एक प्लस ग्यारह लिख दूँ, सॉरी एक प्लस उन्नीस लिख दूँ या नौ प्लस उन्नीस लिख दूँ तो क्या ये डिविजिबल है? मैं आपसे पूछना चाह रहा हूँ। अगर मैंने नौ प्लस ग्यारह बीस किया तो क्या नौ से बीस डिविजिबल, क्या ग्यारह से डिविजिबल? नहीं, मतलब बीच में साइन अगर प्लस का है माइनस का है तो वो फैक्टर्स को नहीं शो करते, बट अगर बीच में साइन मल्टीप्लिकेशन का है तो वो फैक्टर्स को दिखाते हैं। ये दो छोटी बात आपको लग रही होगी क्या ही बता रहे हैं सर, इतना इजी। अभी देखना सवाल गलत करोगे तो फिर से मैं आपको इसी पेज पर लाऊँगा और बताऊँगा कि इसलिए ऐसा नहीं हो रहा है। समझ में आ रहा है? तो पहले सिस्टमेटिक समझिए चीजों को। अगर हमने दो संख्याओं का गुणा करके तीसरा कोई प्रोडक्ट बनाया है तो वो जो प्रोडक्ट बना वो उन नंबर से कटेगा। इसका मतलब है कि जो a प्लस बी है, a माइनस बी है, इन दोनों का जो प्रोडक्ट है बाबूजी, प्रोडक्ट मतलब मल्टीप्लिकेशन, वो है a square minus B square. इसका सीधा सा मतलब है कि a square minus B square के जैसा लिखा कोई भी नंबर किससे कटेगा? A प्लस बी से, और किससे? A माइनस बी से। मतलब ये वाला नंबर a प्लस बी इसका एक गुणनखंड था और a माइनस बी भी इसका एक गुणनखंड था। ऐसे ही a cube minus B cube को कौन काटेगा? तो आप बता देना a माइनस बी काटेगा, या a square plus B square plus A B divide करेगा। A cube plus B cube को कौन काट डालेगा? तो आप बताना a प्लस बी काटेगा, और ये नंबर। बट इस नंबर से जब यहाँ पर कोई नंबर होता तो अगर हम स्क्वायर स्क्वायर करते, गुणा करके घटाते या जोड़ते, तो हमें यहाँ से जो प्रोडक्ट मिलता, जो RESULT मिलता, वो काफी बड़ा नंबर होता। समझ में आ रहा है? तो इसको छोड़ देंगे, वैसा नंबर लेंगे जहाँ से हम लोग आंसर इजीली कर सके, है ना। आइए हमारे साथ देखो भाई, तो मैं कहाँ था? मैं यहाँ पर यह बता रहा था कि अब आपको जब सवाल लगाना है तो आप सिर्फ एक काम करना, सवाल को लगाने का मैं जो जुगाड़ बताने जा रहा हूं उस चीज पर थोड़ा सा ध्यान देना, विशेष ध्यान। विशेष ध्यान क्या ही देना है, ये देना है। भैया सभी लोग ध्यान से देखिएगा, ध्यान से। मैं आपको ये बतलाने वाला था कि अगर मैंने आपसे बोला बोला ये कि सबसे पहले तुम्हें दी गई संख्या में पावर पहचाननी है। ठीक है, ये पहला स्टेप हो गया। सबसे पहले क्या करो कि पावर पहचानो। पावर में क्या पहचानना है कि पावर जो है वो इवन है या ऑड है। समझ में आ रहा? यहाँ पर पावर कैसी संख्या? दो दो मतलब सम संख्या। यहाँ पावर तीन मतलब विषम, यहाँ पावर तीन मतलब विषम। तो तुम्हें क्या करना है, मतलब आपको क्या करना है, इवन या ऑड पहचान लेना है। किसमें से? पावर में से। सेकेंड जो स्टेप होगा हमारा वो पहचान लेना है कि साइन कैसा है। साइन से मेरा मतलब है बीच में साइन कैसा है। साइन में हमें पहचानना होगा कि साइन निगेटिव का है या फिर पॉजिटिव का है। पॉजिटिव का, ठीक है, निगेटिव या पॉजिटिव। केवल ये दो चीज पहचान लो, सवाल का आंसर हो जाना है। जैसे ये दोनों चीजें पहचानोगे ना आपको पता चलेगा। हट जाओ। जैसे दो चीजें पहचानोगे ना आपको एक बात पता चलेगी कि आखिर जो हमारे पास नंबर दिया गया वो इनमें से कौन सा बन रहा है। <laughs> देखो कैसे ये वाला सवाल दिया ना हमने आपसे कहा कि x to power n plus y to power n x plus y से डिवाइड है। मेरे को एक बात बताओ, अगर x की घात n है प्लस y की घात n है, मैंने आपसे कहा कि ये नंबर जो है ना, ये इस नंबर का जो प्रोडक्ट है वो x प्लस वाई है। आप मुझे एक बात बताओ, सबसे पहले आप इसमें क्या देखोगे? देखिए दो चीजें फाइंड करनी थी। फर्स्ट ऑफ ऑल तो पावर, पावर तो हमसे सवाल में पूछा, तो साइन देखते हैं, साइन क्या है, पॉजिटिव या नेगेटिव। देन आपको पता चला कि यहाँ पर जो साइन है मेरे पास, जो साइन है वो साइन कैसा है, पॉजिटिव का। अब अगर साइन प्लस का है, ध्यान से सुनते रहना, साइन प्लस का है तो यहाँ पर हम आइडेंटिटी तीनों में पहचान लेंगे कि किसमें साइन प्लस का था, तो पता चला तीसरा वाला नंबर ऐसा है जो साइन प्लस का था, और साइन प्लस है a cube plus b cube जैसा कोई भी नंबर ऑलवेज किससे डिविजिबल है, ए प्लस बी से। ए प्लस बी से मतलब first plus y, first plus second से। और देखो देखो एक्स प्लस वाई मतलब इस पूरे नंबर को कौन डिवाइड करेगा, एक्स प्लस वाई। कोई कष्ट? लेकिन तब जब पावर कैसी हो, अभी देख लिया आपने, पावर कैसी संख्या हो, तीन, और n बराबर तीन नहीं, यहाँ पर आप समझेंगे कि पावर कैसी संख्या हो, ऑड। पावर ऑड होने पर ही ये किससे कटेगा, होने पर ही x प्लस वाई से विभाजित होगा। कोई दिक्कत हुई बाबू? अब ये तो फार्मूला है, जानते हैं जब आप नंबर सिस्टम पढ़ोगे, आर एस अग्रवाल की बुक उठाइए या आ, कोई अनदर बुक, तो वहां पर इस चीज को फार्मूले के रूप में लिखा गया। कैसे? सब ऐसी ऑन कर दो जल्दी। तो देखिए क्या हुआ कि यहाँ पर आपको क्या करना, पावर ऑड है, ऑड होने पर यहाँ पर क्या होगा, ये x प्लस वाई से डिवाइड होगा। लेकिन बात हमारी समझने की कोशिश करिएगा, थोड़ा सा कॉन्सेप्ट है। आवाज जा रही बेटा? आवाज आ रही है? बहुत बढ़िया आ रही है क्या? वाओ, ठीक है। तो मैं आपसे क्या कह रहा था, मैंने आपसे सिर्फ एक बात बोलने की कोशिश करी है, जानते हैं क्या? सुनी नहीं रही है ध्यान से।
हमने कहा कि वहाँ पर लिखा हुआ है x प्लस एक्स की पावर n प्लस y की पावर n हमेशा x प्लस वाई से विभाजित होगा यदि n एक ऑड नंबर है। ये एक फॉर्मूला लिखा है बुक में। ऐसे ही दूसरा फार्मूला, तीसरा, चौथा, मैं कह रहा फार्मूला काहे याद कर रहे हो? देखो Algebra पढ़ोगे तो जब Algebra पढ़ोगे तीन आइडेंटिटी याद करनी है, इसका केवल रूल सीख लो। पूरा रूल समझ में आया? एक बार और देख लीजिए। कोई दो नंबर हो, उन दोनों नंबर की पावर सम संख्या हो, बीच में साइन माइनस का हो। कोई भी दो नंबर हो फर्स्ट सेकंड करके उनकी पावर जो है वो सम हो, जरूरी नहीं दो हो, दो चार छह आठ दस बीस तीस कुछ भी हो। अगर पावर सम संख्या बीच में साइन माइनस है तो दो नंबर से वो डिविजिबल होंगे, फर्स्ट प्लस सेकंड से, फर्स्ट माइनस सेकंड से। क्लियर? अगर कोई नंबर बीच में साइन माइनस रखते हैं, दो नंबर है, उनकी पावर ऑड नंबर हो, ऑड मींस विषम संख्या, तो ऐसा नंबर हमेशा कट जाएगा ए माइनस बी से। A cube plus B cube मतलब दो नंबर की पावर विषम संख्या हो, साइन प्लस हो, तो हमेशा ए प्लस बी से कटेगा। अब इस पर बहुत सारे क्वेश्चंस करते हैं। लास्ट क्लास में मैंने आपको कुछ सवाल देखे छोड़ दिए थे, ठीक है। आइए, जैसे आज की क्लास में हम अगर पहले सवाल की बात करते बाबू, तो मेरे पास क्वेश्चन है 17 टू पावर 99 और मैंने कहा कि यहाँ पर लिख दूं मैं 6 टू पावर 99। पूछा जाए कि इसका एक गुणनखंड बताइए, प्लीज जल्दी बताइए, एक फैक्टर बता दो फटाक से। जब तक मेरा सवाल कंप्लीट हो तब तक आपका आंसर आ जाना चाहिए। इसका एक गुणनखंड बतलाइए। अगर आप चाहें ऑप्शन तो मैं इसके लिए ऑप्शन या विकल्प भी दे दूंगा, बट पहले आप बताइए, क्या ही जरूरत है तुम्हें विकल्प की, देख के नहीं बता सकते, ओरली कर सकते हो, जल्दी बताइए। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। देखो क्या करना था, मैंने आपको कहा कि सबसे पहले आपने क्या पहचानना बाबूजी, भैया जी, ओ भैया, अभी तीन चार सवाल सही कर लो फिर गलत करा देते हैं, ठीक ना, ठीक है, फिर एक सवाल गलत कराएंगे। पावर यहां पर सबसे पहले आपने देखा कि पावर 99 है, मतलब कैसी संख्या है, ऑड। ऑड मतलब कैसी संख्या है, विषम संख्या, ठीक है। पावर कैसा, विषम संख्या। अब बीच में साइन देखना था, यही दोनों चीजें केवल देखनी है। साइन यहां पर है निगेटिव। अब आप मुझे बताओ पावर विषम साइन नेगेटिव तो कैसा कॉन्सेप्ट बनेगा, तो आप कहेंगे सर दो नंबर हो, दोनों नंबर के बीच साइन हो माइनस का और पावर विषम मतलब तीन समझो, पावर सम मतलब दो समझो, और ऐसा नंबर ऑलवेज कैसे फैक्टर से डिवाइड होगा, मैंने आपको तीन आइडेंटिटी बताई थी, ए क्यूब हो बी क्यूब हो, साइन बीच में कैसा हो माइनस का, तो किससे कटेगा, ए माइनस बी से। समझ में आ रहा है? तो ऐसा नंबर हमेशा ए माइनस बी से डिविजिबल, और अगर इससे डिविजिबल है तो सवाल में ए की जगह पे सत्रह है, बी की जगह पे छह है, सेवनटीन माइनस सिक्स इलेवन से डिविजिबल ऑलवेज। कोई सवाल नहीं लगाना, मतलब बेसिक वेसिक छोड़ दो, भूल जाओ, आइडेंटिटी याद रखो, फटाक से सवाल का आंसर क्लियर। समझ आ रहा है? प्लीज कमेंट करके बताइए।
हम्म। जल्दी बताइए भाई, प्लीज़ बताइए। बढ़िया, एक सवाल और कर लें, आओ कर लेते हैं, कर लेते हैं। देखो मैंने आपसे कहा कि अगर मेरे पास नंबर होता 63 टू पावर 111 और साइन प्लस का होके 25 की पावर 111, मैं आपसे पूछ रहा हूं कि जरा बताना सदैव किससे विभाजित है। इस सवाल में मैंने आपसे पूछा कि ऑलवेज किससे डिविजिबल है। देखिए दो तरीका है, या तो आपसे विभाजित किससे ये पूछ ले, या तो आपसे कह दे फैक्टर बताओ, ठीक है, किससे विभाजित है। मेरी राइटिंग समझ में ना आए तो अपनी राइटिंग जरूर देख लेना सभी लोग, ठीक है। चलो 63 की पावर 111, 25 टू पावर 111 किससे डिविजिबल है। अगर इस सवाल के लिए मैं आपको पोल दे दूं तो मेरे लिए पोल, आप सबके लिए पोल ये रहा, ध्यान से सुनियो। हो सकता है जो आप आंसर कमेंट करके बता रहे हो ना वो ऑप्शन में नहीं हो, तो क्या करेंगे, ऐसा हो 11 हो, 22 हो, 44 हो, या लिखा हो ऑल, ऑप्शन बताओ, हम बता दें यस। देखो ऐसा है, बहुत तेजी से बताऊंगा, बहुत स्पीड में, क्योंकि आपने कॉन्सेप्ट समझ लिया है। तीन आइडेंटिटी थी, मैंने कहा कि सबसे पहले जब सोल्यूशन इस सवाल का लेना, इस सवाल के सोल्यूशन के लिए आपको बाबू सिर्फ एक काम करना है, पावर देखना है कि घात कैसी है। घात आपने देखा, फिर से कैसा नंबर है, विषम संख्या अर्थात ओडीडी नंबर, ओडीडी मतलब ऑड नंबर। बहुत बढ़िया, कैसा नंबर था, ऑड नंबर, क्लियर। अब पावर अगर ऑड नंबर है और यहां पर हम लोग साइन देखें, साइन साइन कैसा है तो आप कहेंगे प्लस का है अर्थात पॉजिटिव का है, ठीक है। साइन कैसा है, पॉजिटिव का। अब इन दोनों से मैच कराइए तो आपको पता चल जाएगा कि हमें दो नंबर लेना है, A plus B, sign plus का रखेंगे तो प्लस, विषम संख्या रखनी है पावर पे, तो पावर दो तो विषम होता नहीं, तीन होता है। पावर रख दिया तीन, और ऐसा नंबर मैंने आपसे कहा कि अगर ऐसा नंबर हो तो ऐसा नंबर हमेशा कटेगा, ये फैक्टर रखेगा ए प्लस बी, यही माइनस था तो ए माइनस बी, क्लियर है। ए प्लस बी से डिविजिबल होगा और ए प्लस बी कर लो, 63 प्लस 25, ये दोनों पहला दूसरा, पाँच तीन आठ छः दो आठ अट्ठासी है, अट्ठासी विकल्प में नहीं दिखेगा तब आप ये समझिएगा कि जो नंबर 88 से डिविजिबल है, ये वाला नंबर 88 से डिविजिबल होगा तो फिर यही नंबर इसके फैक्टर से भी कटेगा। मतलब मैं कहना चाह रहा हूं कि अगर कोई संख्या 88 से डिविजिबल है तो वो 8 से भी होगी, क्योंकि 8 इसको काट रहा, इसको जो जो काटेंगे वही नंबर इसको भी डिवाइड करेंगे। जैसे मैं आपसे कह रहा कि जो 12 है ये 12 6 से डिविजिबल था, अब 6 ऑलरेडी 2 से भी 3 से भी डिविजिबल है, तो 2 से और 3 से तो 12 भी होगा, तो मैं आ रहा है, ठीक है। तो जब आप फैक्टर ढूंढ रहे हो तो वो वाली संख्या अपने फैक्टर से भी डिवाइड होती है। अब 88 हमारे पास आंसर आया, 88 किससे डिविजिबल है, 11 से 22 से 44 से, तो हमारे पास विकल्प हो जाएगा ऑल।
क्लियर? बताओ भाई, एक सवाल और सही कर लो फिर गलत कराते हैं, ठीक ना? रेडी स्टेडी एंड गो। ये मेरा बेटा करता है, ये क्या करता है? हम्म, ए बी की, ए बी की समझते हैं आप, नहीं समझ पाएँगे। सिप का केप काइट। <laughs> किसी दिन आएगा, आएगा, आएगा आपके साथ में लाइव आएगा वो। तो मैंने आपसे क्या बतलाने की कोशिश करी कि बाबू अब इस सवाल को लगा लो जो सवाल मैं देने जा रहा हूँ। बहुत ही जहर सवाल है। जब मैं ये सवाल पिछली बार दिया था ऑफलाइन क्लास में तो एक लड़की बेहोश हो गई थी। आपको नहीं होना है। देखो भाई, 22 की घात मैंने लिखा 58 माइनस यहाँ पर हो 7 की पावर 58, और आपसे मैं पूछना चाहता हूं का गुणनखंड बताइए, इसका गुणनखंड बताइए। जो बतलाएगा वो हमसे पाएगा और जो नहीं बतलाएगा उसको नहीं मिलेगा। समझ में आ रहा है? <clears throat> चलो जल्दी बता दो, बहुत सही कर सकते हो सर। एक मिनट प्लीज, सवाल को गलत हम करा दें फिर जाइए, बैठे ना। इसके बाद एक सवाल दूँगा मैं आपको, उसका आंसर गलत करेंगे आप लोग, और हमारे साथ में एक सर बैठे हैं वो भी सवाल का आंसर गलत करेंगे, तो मैं बताऊँगा, तब मैं उनका नाम लूँगा। <laughs> पहले बताइए, कोई दिक्कत इतने में? आंसर किसी को मिला? किसी को आंसर मिला? जल्दी बताइए। याद रखिए, बदला लूँगा इसका। चलो भाई देखो, इधर देखो, एक गुणनखंड आपको बतलाना है, तो आपको करना क्या था? देखो भाई, सोल्यूशन के लिए हमने, हमने जो आपको सिखाया ना, उससे उस चीज पर आइए। बाबूजी, भैया जी, ए भैया, सबसे पहले पावर देख लो। पावर यहाँ पर कैसी संख्या है? तो आप कहेंगे सर जी इस बार तो पावर सम है। सम को अंग्रेजी में कहते हैं इवन। गुणनखंड मतलब हो जाता है बाबू फैक्टर। फैक्टर बताना था। अब इवन नंबर हुआ ना, साइन कैसा है? तो साइन कैसा है? आपने कहा कि निगेटिव का साइन है।
ठीक है। अब इन दोनों से कॉन्सेप्ट का यूज़ करिए और बतलाइए मेरे को, मुझे बतलाइए, इस पूरी दुनिया को बतलाइए कि आप बताए किससे कटेगा। तो आपने कहा कि भाई जी दो नंबर था ए प्लस बी, नहीं, साइन कैसा माइनस का तो माइनस लगाओ। पावर हमको इवन रखना, इवन अर्थात सम संख्या रखनी, सम का मतलब दो रखो, ये ना रखो। तो A square minus B square जैसा लिखा कोई भी नंबर हमेशा किससे कटेगा? अब आपको फॉर्मेट याद आया होगा, A square minus B square is means A plus B A minus B. तो ये हमेशा दो नंबर से डिविजिबल होगा, ए प्लस बी से भी और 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 ए माइनस बी से भी। क्लियर? बहुत बढ़िया, दोनों नंबर इससे डिवाइड करेंगे, ठीक ना। तो एक बार आप 22 प्लस सेवन कर लेंगे और एक बार 22 माइनस सेवन कर लेंगे। क्लियर बाबूजी? बोलो भाई, ये दो नंबर से डिवाइड होगा और दोनों नंबर इसके फैक्टर कहलाएँगे। एक नंबर हो जाएगा 29 while one number is 15। बहुत बढ़िया। सो 29 एंड 15, और अगर विकल्प में दोनों लिखे हैं तो दोनों सही है। आ रहा है? आइए एक सवाल आपसे मैं गलत कराने की कोशिश करता हूं, आपको भी गलत करना है। Are you ready all of you my buddy? जितने भी लोग लाइव हैं, रेडी? सभी लोग, सभी लोग चैलेंज है, गलत करोगे मैं बता रहा हूं, कसम दे दूं क्या तुम्हें? कसम है, आंसर जरूर बताना, ऐसा कुछ नहीं। चलो चलिए, अब ये जो सवाल आपको मिलने जा रहा है, इस सवाल का आंसर बहुत ही सोच समझ के बताना। भैया जब मैं पढ़ता था तो हमने भी इस सवाल का आंसर गलत किया था, फिर हमारे टीचर ने बताया तो हमारा सही हुआ, ठीक है। इलाहाबाद में पढ़ा था हमने, वहाँ पर जब मेरे पास मिला तो हमने भी सही मतलब गलती ही किया था, ये सारा कॉन्सेप्ट पढ़ा था तब गलत हुआ था। मैं आपसे पूछना चाह रहा हूँ कि आप हमको बतला दीजिए, 24 की घात हमने लिखी है 112 प्लस 11 की घात लिखी है 112, और आपसे मैं पूछना चाह रहा हूं कि जल्दी से मुझे बता दो सदैव किससे विभाजित है? ये नंबर ऑलवेज किससे डिविजिबल है, विभाजित है? कोई बतला दो मेरे को, जो बतलाएगा हम उसको बहुत कुछ दे देंगे आज। इनाम रख दे, इनाम याद रखिएगा भाई साहब। कमेंट्स तो हुआ भी नहीं हुआ, हो गया। चलो भाई।
जल्दी बताइए। जल्दी जल्दी गलत कर लो सभी लोग। अरे आंसर तो करोगे, आंसर करोगे तब ना पता चलेगा कि सही है कि गलत है, है कि नहीं? ऐसे शांत मत बैठो कि अभी सर जी बेइज्जती ना कर दें, बेइज्जती ना कर दें। अरे बेइज्जती हो गई, ये नहीं होता। नाम थोड़ी लेते हैं, जिसका आंसर सही होता है उसका नाम लेता हूं मैं, है कि नहीं? जब गलत करोगे तो हम नमो नहीं पढ़ेंगे। समझ में आ रहा है? चलो देखो भाई, सो सीखें, टाइम ओवर करें। हमने आपको जो सिखाया है उसी कॉन्सेप्ट, ऐसा भी नहीं है कि मतलब कुछ अलग बता दूंगा मैं, जैसे सीखे उसी के हिसाब से करेंगे। अरे अरे यहाँ है भैया, ए भैया, तो सबसे पहले सोल्यूशन देखो। हमने आपसे कहा सबसे पहले बाबूजी पावर देखिए, पावर घात देखिए, तो घात आपने देखा कि 112 था, 112 का नंबर मतलब है सम संख्या है, अर्थात इवन नंबर है। फिर हमने कहा आपसे कि जरा साइन देखो, साइन, तो जब आप साइन देखोगे तब आपको पता चला कि साइन तो यहां पर प्लस का है, कोई दिक्कत, पॉजिटिव है। अगर आपको नहीं समझ में आ रहा, हमने शुरुआत में क्लास में बताई आपको कि प्लीज बाबू छोटी छोटी चीजें जो है ना उसको भी देखते चलिए, नोट डाउन करते चलिए, वरना मैं बाद में आपको को ला करके वही पेज फिर से खोलूंगा और उसी पेज को खोल के फिर से बताऊंगा कि देखो ये मैंने पहले समझा दिया था। समझ में आ रहा है? हमने आपसे जानने की कोशिश करी है कि ये नंबर किससे डिवाइड है। आपने यहां पर देखा कि पावर इवन नंबर है, साइन पॉजिटिव है। अब मैं आपसे पूछना चाहूँ कि चलो बताओ ऐसी कौन सी आइडेंटिटी आपको याद है जिसमें बीच में साइन प्लस का हो, दो नंबर है साइन प्लस का हो और power even number, even number मतलब तीन तो होगा नहीं, क्या रखेंगे आप दो, A square plus B square. अगर ऐसी कोई आइडेंटिटी है तो इसका फैक्टर बताना आपको क्या याद है, जो भी याद हो, किसी को याद हो बताओ। A square plus B square का किसी को याद है? नहीं बताओगे? जल्दी बताओ भाई। हम बता दें। देखो अगर आपको आइडेंटिटी की बात करते हैं तो एक आइडेंटिटी होती है, इसकी वाली आइडेंटिटी अलग लिख दें, ध्यान से सुनना ताकि आजीवन याद रहे, ठीक है। हमने आपको तीन मोस्ट इंपॉर्टेंट आइडेंटिटी ये बताई। हमने जब ये बताया तब आपको एक बात और बतलाई थी, उस चीज को मैं फिर से रिकॉल कराऊंगा, ठीक है, लेकिन पहले समझिए ना। अगर मैं आपसे पूछा हूं, अभी पूछा मैंने कि A square plus B square वाली कोई आइडेंटिटी बताओ, तो ये आइडेंटिटी मैंने आपको यहां नहीं लिखी, बट होता होता क्या है, होता है ए प्लस बी का होल स्क्वायर और माइनस में two times a into b. अरे होता क्या कि ए प्लस बी का होल स्क्वायर बराबर a square plus b square plus two a b तो पक्षांतर कर देंगे, कोई दिक्कत? लेकिन मैंने आपसे पूछा कि a square plus b square के जैसा नंबर किससे कटेगा? कटने के लिए पहले छोटे से नंबर लेकर के शुरुआत करी। मैंने बताया आपसे कि कोई भी नंबर अगर बीच में साइन मल्टीप्लीकेशन का रखेगा, मल्टीप्लीकेशन का रखेगा तो दिखाएगा वो फैक्टराइजेशन को। 20 चार से कटेगा, पांच से तीन से सात से इक्कीस कटेगा। अगर बीच में साइन प्लस या माइनस का है तो ये दोनों नंबर्स फैक्टर को नहीं दिखा रहे हैं, मतलब ये वाला नंबर ना तो a प्लस बी का होल स्क्वायर इसको काटेगा, ना ही टू माइनस ए बी काटेगा, क्योंकि बीच में साइन किसका है, माइनस का। अगर यहाँ पर साइन होता मल्टीप्लिकेशन का कुछ करके तो ये नंबर डिवाइड होता। और मुझे आप बताना, मुझे आप बताना अपनी लाइफ में कोई ऐसी आइडेंटिटी पढ़े हो जिसको हम लिख दें a square plus b square बराबर कुछ गुने कुछ, लिख सकते हो कि नहीं लिख सकते? नहीं पढ़ा, क्योंकि ऐसी कोई आइडेंटिटी नहीं है, और ऐसी कोई आइडेंटिटी नहीं है इसके रूप वाली, तो इसका मतलब है इस सवाल का आंसर हम ऐसे नहीं बता सकते हैं जब तक हमको विकल्प ना दिखे। कैन नॉट बी डिटरमाइंड। समझ आ रहा है? ठीक है भाई। अब इस पर अगर दिमाग और लगाएंगे, हमारी बात समझिए, या विकल्प आपको दिए जाएंगे तो विकल्प जो दिए जा सकते हैं, चलिए कुछ लोगों को आइडिया होगा कि सर जी विकल्प दिए होते तो हम ही बता देते, तो चलो हम विकल्प दे रहे हैं, आप बताना। सवाल में मैंने नंबर दिया है आपको यहाँ पर तेरह, आपके पास में विकल्प है पैंतीस और आपके विकल्प है आपका आ, नहीं बताएंगे या नन ऑफ दीज. चलिए तीन विकल्प दे दिए। जिनके मन में आइडिया था कि सर अगर ऐसी बात थी तो पहले ही बता दिया होते, ऑप्शन से तो ऑप्शन दे देते। ये ऑप्शन है फिर से गलत करिए जल्दी से, जल्दी बताइए भाई, प्लीज बता दो, प्लीज बता दीजिए। कोनो दिक्कत, परेशानी, कष्ट, दुख, दर्द कहीं पर भी होगा तो मुझे शेयर जरूर करना बेटा, ठीक है। देखो पहले वाले में क्या बताया मैंने कि कैन नॉट बी डिटरमाइन, ऐसा करोगे तो होगा। फिर मैंने कहा कि ऑप्शन डिपेंड करेगा कैसा आंसर होगा। अब आप मुझे एक बात बतलाने की कोशिश करिए, ध्यान से सुनो, वरना नन ऑफ दिस बताएंगे आप लोग तो फिर से क्या कर लेंगे, गलत आंसर। ठीक है, वहां तक दिख रहा है बेटा, दिख रहा है। देखिए ये 24 है, 24 के लिए आप क्या करेंगे, 24 एक ऐसा नंबर है जो सम संख्या, सम संख्या है। दूसरा नंबर क्या है, विषम संख्या। आप मुझे एक बात बताइए, हम अगर सम संख्या की पावर चाहे जो रखें, विषम संख्या की पावर चाहे जो रखें, यहां से जो RESULT आएगा वो सम आएगा, यहां से जो RESULT आएगा वो विषम संख्या आएगी, और दोनों के बीच में साइन है प्लस का। अगर आपको याद हो तो सम संख्या में विषम संख्या जुड़ता है तो नंबर कैसा आता है, विषम संख्या। विषम संख्याएं उनको बोलते हैं जो दो से नहीं डिवाइड होती, और जो दो से नहीं डिवाइड होती, जो किसी से डिवाइड नहीं होती, वो हमेशा किससे डिवाइड होती हैं, एक से। बात समझ में आ रही है? तो डिपेंड करता है यहाँ पर कि वो नंबर किससे डिविजिबल है। ये गलत कर लिया सबने, इजी ना, कोई दिक्कत बेटा, कोई कष्ट, कोई दुख, कोई दर्द नहीं है। एक और गलत करना चाहते हो तो फिर से सवाल पर आए। जल्दी बताइए भाई। और गलत करना चाहेंगे, और सीखना चाहेंगे? ठीक है। तो चलिए सीखते हैं। इसको पहुँच दें? नहीं, रखते हैं इसको, पोछेंगे नहीं इसको। इसको रखेंगे यहाँ पर सेव। चलो मैं आपसे पूछना चाह रहा हूँ। अच्छा लगा ना? हम जानते थे अच्छा लगेगा। तुम पढ़ो तो डेली पढ़ा करो तो अच्छा लगेगा। 19 टू पावर हमने लिख दिया है यहाँ पर 402 प्लस सेवन की पावर 402 चलो बताओ, सदैव किससे विभाजित? सदैव किससे विभाजित है? बढ़िया सवाल। ऑप्शंस आपके पास में हैं। एक, दो, बारह, ए एंड बी बोथ। ध्यान से देख के बताइए। क्या सर? चलिए भाई, देखिए हमारी बात समझिए। इस सवाल के लिए आप चाहे जितना दिमाग लगा लो, जब तक हम नहीं बताएँगे तब तक समझ नहीं पाएँगे। समटाइम्स मतलब हमको बहुत एटीट्यूड आ जाता है, हमको आ ही जाता है मतलब रहता नहीं है कभी, आ ही जाता है। देखो ऐसा है बाबू कि ऑड नंबर है दोनों जगहों पे, ऑड प्लस ऑड है। मैं आपसे कहूँ कि विषम संख्या तुम पावर चाहे जितना कर दो, विषम संख्या की पावर चाहे जितना कर दो, अरे तुम्हें मिलेगा क्या? विषम संख्या मिलेगा ना। और अगर कोई विषम संख्या में हम विषम संख्या को जोड़ते हैं तो हमें नंबर कैसा मिलता है? सम। मुझे बताना सम संख्या किसको कहते हैं? वे उन संख्याओं को जो किससे विभाजित होती हैं? दो से। और जो दो से विभाजित हो, क्या वो वन से नहीं होंगी? दोनों से होंगी। हर एक संख्या वन से डिविजिबल होती है। इवन नंबर दो से भी होता है तो हमारे पास इस सवाल का आंसर क्या हो जाएगा? <laughs> एंड बी बोथ। इजी क्लियर भाई? कोई दिक्कत? कोई कष्ट नहीं? तो आज की क्लास में मतलब अभी तक की क्लास में मैंने आपको क्या सिखाया? मैंने आपको सिखाया, अभी खत्म नहीं हुई क्लास, अभी और आगे बढ़ेंगे। मैंने आपको सिखाया कि मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके पास में तीन आइडेंटिटी है जिनसे फैक्टर से रिलेटेड सवाल आते हैं। पहला था ए माइनस बी का, A square minus B square, दूसरा A cube minus B cube, तीसरा A cube plus B cube. ऐसे सवालों पर फैक्टराइजेशन के सवाल जो लगाने होंगे उनके लिए सबसे पहले आप ढूंढेंगे पावर कैसी है, इवन या ऑड, साइन कैसा है, नेगेटिव या पॉजिटिव। फिर हमने कहा कि अगर बीच में साइन मल्टीप्लिकेशन का है तो दोनों उसके फैक्टर्स को दिखाते हैं। जैसे A square minus B square में a plus b a minus b के बीच मल्टीप्लिकेशन था तो ए प्लस बी इसको काटेगा ए माइनस बी इसको काटेगा, ऐसा था। तो इसके दो फैक्टर हुए, ऐसे इसके दो फैक्टर, ऐसे इसके दो फैक्टर, बट यहाँ पर जब इस रूप में नंबर बनेगा तो दूसरे वाले फैक्टर को बड़ी संख्या मान के छोड़ते हैं, ये कटेगा ए प्लस बी से, ये नंबर ए माइनस बी से। इस इसके बेस्ड जब हम लोगों ने सवाल पर आए, जब हम लोग सवाल पर आए तो मैंने आपसे एक सवाल ये पूछा, x to power n y to power n x plus y से भी बेचे तो क्या करेंगे? तो एक्स प्लस वाई से डिविजिबल तब होगा जब इसमें साइन प्लस का था, ठीक ना? तो पावर अगर हम पॉजिटिव कर लेते, सॉरी सम कर लेते, तो उसका तो मैंने बताया रूल होता नहीं। तो यहाँ पर पावर कैसी संख्या होगी? ऑड, तभी ये डिविजिबल हो पाएगा, मतलब हमें एन का मान पता चल गया, विषम संख्या होनी चाहिए। फिर इस चीज को नंबर पर देखिए, दो नंबर थे, बीच में साइन हमने देखा निगेटिव है, पावर ऑड है, मतलब पावर ऑड के साथ में निगेटिव का कॉन्सेप्ट बना a cube minus b cube, और ऐसे आइडेंटिटी हमेशा डिवाइड हमेशा डिवाइड होती है ए माइनस बी से, ऐसा देखा आपने, तो ये नंबर ग्यारह से। फिर इसी पर बेस्ड ये वाले नंबर को जो मेरे साथ में लास्ट में जुड़े हैं, बाद में जुड़े हैं, उनको मैं बताना चाहूँगा कि बाबू एक बार फिर से पूरी चीज़ देख लेना, ताकि ये वाले सवाल भी अगर आते हैं तो आपका क्लियर हो जाए आंसर ऑप्शन से, ठीक है, और या फिर बेसिक कॉन्सेप्ट के टाइप से। वन मोर टाइम मैं फिर से पूछना चाहता हूँ कि एक बार मुझे प्लीज़ फिर से कमेंट करके बता दीजिए कि क्या आपको जितना मैंने पढ़ाया, जितना मैंने सिखाया, वो बात समझ में आई कि नहीं आई? बताइए भाई, पता नहीं क्या दिक्कत है इसमें, बताइए क्लियर? अगले टॉपिक पर चल सकते हैं, जल्दी बताइएगा, चल सकते हैं, ठीक है। तो फैक्टराइजेशन या तीन आइडेंटिटी जो मैंने इंपॉर्टेंट बताई, इन तीनों से उस टाइप का सवाल तो आता ही आता है। हम लोग बहुत सारे क्वेश्चंस पर प्रैक्टिस करेंगे इस टाइप पर भी कि जैसे जीरो दशमलव सात लिखा हो, जीरो दशमलव सात लिखा हो ऐसा, और ऐसे नंबर्स पर भी सवाल बनेगा। फिर साइन प्लस का करते हैं, one point three into one point three into one point three, और ऐसे ही डिनोमिनेटर में भी कुछ नंबर का गुणा कर करके आपको दे दिया जाए, ठीक है। तो ऐसे सवालों को आप कैसे लगाओगे, इस चीज पर आते हैं, उस चीज पर आते नहीं मतलब अगली क्लास में आएँगे, ठीक है। ऐसे भी सवाल बड़े बड़े इन्हीं तीन मोस्ट इंपॉर्टेंट जो मैंने आइडेंटिटी बताई उसी से लग जाएँगे। आइडेंटिटी का यूज करके और भी सवालों को हम लगाएँगे, लेकिन अभी हम लोग आज की क्लास में थोड़ा सा और कॉन्सेप्ट सीखते हैं। इसका सीख लिया कुछ अनदर आइडेंटिटीज का, ठीक है। तो अगर आप हेडिंग लगा के पढ़ रहे हो तो हेडिंग लगा लेना, टाइप सेकंड है हमारा या टाइप थर्ड हो गया शायद, आज कल पढ़ाया था, पॉलिनोमियल सिखाया था मैंने, अभी उस पर और प्रैक्टिस कराना है। और टाइप जो तीसरा है ये क्या कहता है, इस चीज़ पर आते हैं। देखो आइडेंटिटी जो मैंने बताई उन आइडेंटिटी में से एक मोस्ट इंपॉर्टेंट आइडेंटिटी है ए प्लस बी का होल स्क्वायर।
होता है A square plus B square plus two A B. तो अभी हम लोग जो सवाल करने जा रहे हैं वो इस पर आधारित होंगे, ठीक है, इस पर आधारित होंगे, इस नंबर पर। अब अगर इस नंबर पर आधारित प्रश्न होंगे तो बनेंगे कैसे और आपको करना कैसे है, इस चीज पर आते हैं, ठीक है। जैसे काफी फेमस सवाल है, आप सबको पता होगा, जानते हैं। जैसे मैंने पूछा आपसे, मैं पूछता ही रहता हूं, आपको जानते हैं। हमने आपसे पूछा कि यदि मैंने कहा, यदि एक्स से कोई तकलीफ नहीं होगी तो बताना, यदि x plus one upon x बराबर में मैंने कहा a है, तो मेरे को बता दो x square plus one upon x square का मान कितना, ये RESULT पूछा जाए, ठीक है। जिनको याद होगा वो बता सकते हैं, वरना हम लोग क्या करते हैं, हम लोग इसकी आइडेंटिटी बनाते हैं। किस पर आधारित है, a प्लस बी के होल स्क्वायर पर होता है a square plus B square plus two A B. अभी हम लोग सीखेंगे a माइनस बी के होल स्क्वायर पर, a प्लस बी के क्यूब पर, a माइनस बी के होल क्यूब पर, सभी चीजों पर सीखेंगे, ठीक है। तो ये जो फेमस क्वेश्चन है उनको मैं Algebra की शुरुआत में करा दे रहा हूँ। और जो टफेस्ट क्वेश्चन है क्वाड्रेटिक इक्वेशन, दो घात समीकरण जिसको बोलते हैं, इक्वेशंस को सॉल्व करना, सजातीय का सजातीय में, विजातीय का विजातीय में, ऐसा जो गुणा जोड़ना घटाना होता है, उन सबको हम लोग सीखेंगे अगली क्लास में। अभी हम लोग यहाँ से शुरू कर रहे हैं। तो देखिए बाबू, यहाँ पर जब आपने इतना कर लिया तो, तो कर लिया इतना, क्यों? अब जब इतना कर लिया तो आप मुझे एक बात बताओ, x plus one upon x बराबर ए है तो x square plus one upon x square का मान बताना हो, आपको क्या करना था, समझिएगा सोल्यूशन के लिए बहुत ही बेसिक मेथड में बताऊंगा। सोल्यूशन के लिए आप क्या करेंगे, सोल्यूशन के लिए ये दिख रहा कलर नहीं दिख रहा, चलो, नीले नीले अंबर पर चांद जब आए, हमको तरसाए, हमको तड़पाए, ऐसा कोई साथी हो, ऐसा कोई प्रेमी हो। <laughs> स्क्वायरिंग बोथ साइड करेंगे, जानते हैं क्यों? प्यास दिल की बुझा जाए, हम लोग क्या करेंगे? Squaring both side then we get अगर हमने इधर भी, उधर भी, देखिए जो भी कार्य करना होता है, मैंने Algebra की पहली क्लास में आपको बताया। बोथ साइड जोड़ेंगे भी बोथ साइड गुणा करेंगे बोथ साइड भाग देंगे बोथ साइड घटाएँगे भी बोथ साइड इसलिए ताकि जो लिखा है उस पर कोई इफ़ेक्ट ना आए। तो हमने अगर स्क्वायर किया बोथ साइड तो ये बनेगा x plus one upon x का होल स्क्वायर ठीक ना बाबू? इसका होल स्क्वायर उत्थे बनेगा उस साइड में भी ए स्क्वायर अब यहाँ देखो, का इस आइडेंटिटी से अगर हम इसका प्रसार करते हैं ए प्लस बी को मान करके होल स्क्वायर का तो यहाँ पर जो इसका प्रसारण आएगा वो हो जाएगा x square plus b square मतलब one upon x square plus two times of x into one upon x मतलब ए इंटू बी हो गया। और अनदर साइड क्या था? ए का स्क्वायर तो ये एक्स एक्स खत्म है। अब मुझे चाहिए क्या? मुझे चाहिए x square plus one upon x square तो इतने को बचा लो बाबू और इसको ले आओ पक्षांतर करके। अगर हम पक्षांतर कर लें तो मेरे पास RESULT आया x square plus one upon x square मतलब जो पूछा गया उसका मान आया है, उसका मान आया ए स्क्वायर माइनस में दो, ये वाले दो को पक्षांतर करके। क्लियर? कोई डाउट, कोई कष्ट हो तो बताओ। जो पूछा गया उसका आंसर मिला। अब यही काम को आपको याद रखना है, ठीक है? यही चीज हमारे लिए जुगाड़ बन जाएगी, ठीक है? कोई दिक्कत, कोई कष्ट कहीं पर भी होगा तो मुझे बताना जरूर। देखो मैंने क्या कहा कि यही चीज आपके लिए क्या बन जाएगी, जुगाड़। अब इस पर यह खत्म नहीं होता, बहुत सारे टाइप हैं। तो मैंने आपको जो सिखाया उससे हमें एक RESULT मिला। एक RESULT ये मिला कि यदि यदि कोई नंबर ऐसा हो x plus one upon x के जैसा और बराबर में a लिखा हो, तो ये याद रखना है हमें और आपको मिलकर के कि x square plus one upon x square का जो RESULT होगा वो इसी नंबर के स्क्वायर से दो घटाने पर आ जाएगा। क्लियर? अब अगर मैं यहीं पर एक काम और कर दूं, मैं कर दूं x minus one upon x बराबर a, ठीक ना, a, और फिर पूछा जाए x square plus one upon x square, तो आपको यहाँ पर एक बात याद रखनी होगी, चूंकि जब माइनस में होगा दिया जाएगा गिवन, तो जब हम माइनस में स्क्वायर करेंगे ना तो यहाँ माइनस टू ए बी आएगा। माइनस टू ए बी क्या करेगा, इधर पक्षांतर करोगे प्लस टू ए बी बनेगा। सवाल में अगर आइडेंटिटी का यूज कर रहे हैं ए माइनस बी का होल स्क्वायर, तो जहां पर प्लस टू ए बी आ रहा है वहां पर क्या हो जाएगा, माइनस टू ए बी। कोई दिक्कत नहीं। तो यहाँ पर हमें प्लस मिल जाएगा ए स्क्वायर प्लस में टू, और अभी हम लोग जितने सवाल करने जा रहे हैं वो सारे क्वेश्चन इन्हीं आइडेंटिटीज पर यूज होंगे। तो इसको अगर आप याद रख सकते हो तो बड़ी अच्छी बात है, और अगर आप नहीं याद कर सकते हो तो, तो भी बड़ी अच्छी बात है, हो जाएगा याद अपने आप। जानते हैं क्यों? क्योंकि, क्योंकि आप इतना बढ़िया पढ़ रहे हो, मतलब बहुत बढ़िया पढ़ रहे हो, बहुत ज़्यादा बढ़िया। समझ में आ रहा है?
आइए। अगर हम आपको एक नंबर दे रहे हैं, देखिए तरीके कई सारे हैं तो हम लोग शुरुआत करेंगे बहुत ही बेसिक तरीके से मतलब बहुत ही इजी क्वेश्चन से शुरुआत करेंगे और धीरे धीरे हम लोग क्वेश्चन का लेवल बढ़ाते रहेंगे। मैं पूछना चाह रहा हूँ, यदि बोला जाए x plus one upon x बराबर में सात हो और तुमसे पूछा जाए तो x square plus one upon x square का मान बताओ तो यहाँ देखना प्लस दिया है तो हमें दो घटाना है स्क्वायर करके। तो हम क्या करेंगे, सात का स्क्वायर दो घटा देंगे, सेवन का square forty nine forty nine से दो घटा करके फोर्टी सेवन। क्लियर है? अगर मेरे पास में दूसरा सवाल होता कि यदि x minus one upon x बराबर में ग्यारह हो, ठीक है, तो मैं पूछता आपसे एक्स स्क्वायर प्लस, पूछा जाएगा वही प्लस में, देखो गिवन हो चाहे प्लस प्लस चाहे माइनस, लेकिन पूछा जाएगा हमेशा स्क्वायर करके प्लस के रूप में। तब आप क्या करोगे, आप करोगे इसी नंबर का स्क्वायर बट इस बार दो जोड़ देंगे, तो 11 का स्क्वायर 121 और 121 और दो मिलकर के 123 हो जाना है। क्लियर बापूजी? कोनो दिक्कत, कष्ट, दर्द, परेशानी नहीं है? आप सुनिए, तो ये तो सवाल हो गए, मतलब इस पर बेस्ड कुछ और कर लेते हैं ताकि आपका सारा डाउट क्लियर रहे। देखो आपको केवल इतनी बात याद रखनी है कि यहाँ पर जो पावर जो पूछा जा रहा है वो पावर वन के रूप में हो। किस रूप में हो? पावर वन के रूप में, और पूछा जा रहा हो स्क्वायर के रूप में पावर दो करके, ठीक है। वन के रूप में दिया हो पावर दो करके। ज़्यादा भीड़ भाड़ हो हल्ला मत मचाना कमेंट में, क्योंकि बार बार मैं कह रहा कमेंट मेरे को नहीं दिख रहा है यहाँ, तो मैं बार बार घूम करके जाकर पढ़ नहीं पढ़ सकता, ठीक है। अभी देखिए पढ़ने पढ़ाई कर लीजिए, अगली क्लास में कमेंट पढ़ लेंगे, ठीक है। बाबू पढ़ लो, नोट्स बना लो, बड़ी इंपॉर्टेंट बेहतरीन कंटेंट आपको दे रहा हूँ मैं, ठीक है। अभी देखिए ना, यहाँ पर अगर पावर वन है और उसका फटाक से स्क्वायर करोगे तो स्क्वायर करोगे तब ऐसी आइडेंटिटी लगेगी। मतलब मैं कहना चाह रहा हूँ कि अगर सवाल ऐसा होता, ऐसा होता, यदि square root of x plus one upon root x ऐसा दे करके बराबर में मैं पाँच दे देता, ऐसा होता, मतलब सवाल बोल दे इस तरह है। देन आपसे पूछा जाए x plus one upon x, अब आपने सो आप सोच लो कि सर ने तो स्क्वायर वाला पढ़ाया था, ये नहीं पढ़ाया था, तो समझिए यहाँ पर जितनी भी पावर हो अगर उसका स्क्वायर करके हमें यहाँ RESULT मिल रहा और उसी को पूछा जा रहा है तो हमेशा इसी कॉन्सेप्ट से, मतलब मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ, यहाँ पर जितनी भी पावर होगी अगर उसका दोगुना पावर हो रहा है, स्क्वायर हो रहा है, तो हमेशा इसी आइडेंटिटी से सवाल लगेगा। पावर में रूट रूट एक्स है, मतलब ये क्या है, एक बटे दो, दो गुना करोगे तो पावर वन बनेगा, क्लियर, ठीक है। दो गुना करने पर पावर वन बनेगा, इसका मतलब है फिर से हम इसको इसी तरह लगा सकते हैं, पाँच के स्क्वायर से, चूंकि प्लस दिया था तो दो घटा के, पच्चीस से दो घटाओगे तेईस। कोई ऐसा जिसको समझ में नहीं आ रहा हो तो मैं उसको और अच्छे से बता दूं। देखिए भाई, यहाँ पर रूट एक्स था, अगर हम बोथ साइड स्क्वायर करेंगे तो हमारे पास बनेगा root x plus one upon, देखो कुछ स्टूडेंट होंगे जो नहीं समझ पा रहे होंगे, उनके लिए बाबू, बाकी तुम तो समझ ही रहे हो, ठीक है। तो यहाँ पर हम a प्लस बी के होल स्क्वायर और इधर वाले स्क्वायर से फार्मूले से खोलते हैं। A प्लस बी का होल स्क्वायर मतलब रूट एक्स का square plus one upon root b था, इसका स्क्वायर प्लस दो गुना root x a into b, यही तो होगा, और बराबर में पाँच का स्क्वायर पच्चीस, ये ये खत्म, और इसका स्क्वायर करोगे इसका स्क्वायर बनेगा आपका एक्स प्लस वन। बात समझ में आई? तो इसलिए हम लोग इस तरह से इसको जो है हैंडल कर रहे थे। क्लियर ना बाबू? क्लियर, ठीक है। तो जब भी कभी आपको ऐसा कोई सवाल मिले जिसमें पावर हो रहा हो ठीक डबल, जस्ट डबल, तो आप इस तरह से लगाएँगे। लिखते चलिएगा, सारी चीज़ों का नोट्स बनाते चलिएगा। अगर आपको मैं ये मिटा के दिखाऊं तो मैं मिटाने से पहले मैं इसको कॉपी कर लेना चाहूँगा, ताकि मैं बार बार आपको इसको जब पीडीएफ तैयार होना इसकी तो आपको पीडीएफ मिल जाए। देखिए भाई, इतने सवालों को आपने देखा, आइए कुछ और सवालों को देखते हैं। हमने आपसे क्या बतलाने की कोशिश करी कि पावर बस क्या हो जाए, दो गुना हो जाए। क्या हो जाए? दो गुना। जैसे जैसे अगर सवाल बनता है यहाँ पर, सवाल बनता है यहाँ पर यदि x की घात 103 प्लस मैं आपसे पूछ लेता वन अपॉन एक्स की घात 103 और बराबर में आपके पास नंबर होता 6, तो मैं आपसे जानना चाहता x की घात 206 प्लस वन अपॉन एक्स की घात 206 बराबर बताओ कितना। आप बात समझ पा रहे हो हमारी? हम आपको क्या बतलाने की कोशिश कर रहे हैं, यहाँ जितनी भी पावर हो जस्ट डबल अगर बन रहा है तो आप फटाक से यही कॉन्सेप्ट लगा लीजिए। आप चाहो बेसिक से बता दूँ मैं, अभी बेसिक से बताएँगे, बोथ साइड में स्क्वायर करेंगे, प्रसार करेंगे, फिर से आपके पास बाबू यही नंबर बनेगा। कहीं पर कोई दिक्कत होगी तो आप हमसे पूछ लिया करना कमेंट करके, वैसे नहीं दिख रहा तो मैं बाद में उसको देख करके फिर से बता दूँगा। छः का स्क्वायर और बाद में हम क्या करेंगे, दो घटा देंगे। छः का स्क्वायर छत्तीस, छत्तीस से दो घटा करके चौंतीस। कोई दिक्कत? अगले सवाल पर है, तीसरा चौथा हो गया, ये अब हम पांचवें पर हैं, ये चौथा था, पांचवा, फिर छठे सवाल पर आते हैं। जितने भी टाइप का यहाँ पर नंबर बनेगा हम लोग एक एक करके टाइप, और बार बार ये भी याद रखिए कि जरूरी नहीं कि एक्स के फॉर्मेट में सवाल बने, ठीक है। एम बी दे सकते हैं, ए सी बी डी कुछ भी दे सकते हैं, ए टू लेकर ए से जेड तक भी कोई भी वो अल्फ़ाबेट को यहाँ पर रख सकते हैं, ठीक। तो अगर मैं आपसे पूछता यहाँ पर कि मेरे को बता दो एम स्क्वायर M square plus one upon m square is equal to eight हो, यहाँ पर मैं माइनस कर दूँ क्योंकि बहुत हो गया ये प्लस वाला, माइनस में हो तो मैं आपसे पूछूँ कि बताओ m two power four plus one upon m two power four बराबर क्या? जितने टाइप का बनेगा सवाल ना उतने टाइप का सब कर लेंगे। यहाँ पर लिखे पावर का अगर जस्ट डबल पूछा जा रहा है, आप इस आइडेंटिटी का यूज़ करिए। आठ था तो आठ का स्क्वायर करेंगे, देख रहे हो? साइन माइनस का दिया यहाँ पर, माइनस होता तो दो जोड़ देते हैं तो आठ के स्क्वायर में दो जोड़ेंगे। एट एट या सिक्सटी फोर प्लस टू हो जाएगा सिक्सटी सिक्स। कहीं पर कोई कष्ट, दुख, दर्द नहीं है? थोड़ा सा भी होगा तो प्लीज़ बताना। अभी ये टाइप समाप्त नहीं हुआ है, अभी और भी टाइप के सवाल आएँगे, ठीक है। देखो भाई, अगर मैं आपसे पूछूँ एम स्क्वायर प्लस ग्यारह या एम स्क्वायर प्लस वन बराबर में मैं पूछ लूँ आपसे नाइन टाइम्स एम हो तो m square plus one upon m square का मान बताइए, ठीक है। एक क्वेश्चन और लिख लेना बाबू, ये आपके लिए होमवर्क है जिसका आंसर मैं चाहता हूँ आपसे क्लास के बाद में। आज की क्लास यहीं तक रखेंगे और मुझे प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा कि क्लास कैसी लगी है। आफ्टर क्लास क्लास पे कमेंट जरूर करना इसका आंसर के साथ में, ठीक है। एक सवाल ये हो गया, दूसरा सवाल है पी स्क्वायर, यहाँ पर बोलता मैं आपसे माइनस में या प्लस में ही कर दूं कोई फर्क नहीं पड़ेगा। Twelve p plus one is equal to zero, अगर ऐसा है तो फिर बता दो p square plus one upon p square का मान। जितना पढ़ाया ना उन्हीं सब कॉन्सेप्ट से ही रिलेटेड सवाल है, नहीं कर पाओगे तो यहीं से हम लोग कंटिन्यू करेंगे अगली क्लास में, ठीक है। आज की क्लास कैसी लगी है प्लीज़ कमेंट करके बताना। सवाल एक बार फिर देख लो और इसी सवाल का आंसर आपको यहाँ पर कमेंट बॉक्स में बतलाना है। Maths की सीरीज में आपका लगभग 50 के ऊपर की क्लासेस हो चुकी हैं और उन क्लासेस में आपने छः सात चैप्टर कंप्लीट कर लिया, ये आठवां चैप्टर है। एडवांस्ड मैथ की सीरीज में हम लोगों ने Algebra शुरू किया, ये खत्म हो जाए तो जो टॉपिक आप बताएँगे वो वाला शुरू हो जाएगा, ठीक है। एग्जाम COACH आपके साथ में लगातार बना रहता है और एग्जाम COACH पर आपको सारी क्लासेस फ्री मिल रही हैं, सिस्टमेटिक सब्जेक्ट वाइज। प्लेलिस्ट में जाकर के प्लीज देखिएगा, वॉच कीजिएगा, अपना प्यार दिखाने की कोशिश करिए। प्यार आपसे बस इतना चाहिए कि लोगों तक ये बात पहुंचाइए और कि यहाँ पर सारी क्लासेस सिस्टमेटिक और फ्री प्रोवाइड हो रही हैं। शेयर कर दीजिए अपने यार दोस्तों के पास ज़्यादा से ज़्यादा। मिलता हूँ मैं आपसे आपकी अपनी क्लास, अगली क्लास कल। Maths की डोज मिलेगी हर रोज only on exam coach at 9 PM। मैं मिलता हूँ आपसे अपनी क्लास में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।